तो गाइस यह माइक्रोमेटर डिजिटल माइक्रोमेटर है इसका जो रेंज है 0-25 mm और इसका देखो कि लीस्ट काउंट 0.001 mm है और इंच में भी दिया है 0.0005 इंच तुसके एक्यूरेसी ऐस चेमपार तू आपका जो स्टैंडर्ड माईक्रोमेटर है उससे ज़्यादा होता है और आपको इसमें कुछ भी चैलकूलीशन नहीं करना है जैसे हम लोग नौर्मन माईक्रोमेटर में करते हैं इसमें भी देखो सेम यह यू आपका यू फ्रेम है यह अन्विल स्पेंडल और यह लॉकिंग नट और यह जो स्क्रीन है यह आपको रीडिंग शो करेगी जो भी रीडिंग आपको लाइक आप जब मेजरमेंट करेंगे दुनों के बीच में तो उसकी रीडिंग यहां पर आपको शो होगी और यह सेम लाइक सर्कुलर स्किल है यह सर्कुलर स्केल है और यह रैचेड है जैसे मैंने बताया था पिछले वीडियो में तो अभी इसका जो है इसका जो रेंज है 0-25 mm है इसमें 25-50 mm भी है कवेया इसका इसका न कंपनी में काम कर रहे नह restaurants अगर्मेटा करें सकते हो कि अगर आप उसकी कालिबरेशन डेट बगर कि नहीं तो अपको इससे पथा चलता है क्योंकि digital माइक्रोमेटर में चांसे बहुत ज्यादा होता है कि उसकी कैलिबरेशन आउट हो जाए तो इसके लिए डिजिटल यह सब जो वर्नियर होते हैं माइक्रोमेटर उनकी कैलिबरेशन चेक करना बहुत जरूरी होता है अब हम लोग देखेंगे कि इसको यूज कैसे करते हैं तो यहां पर सबसे पहले तो यह हमार देखो इंच में दिया हुआ है यह इंच में भी इसके 5 डिजिट तक है 0.5 डिजिट तक और इसके इसमें देखो यह बटन है ऑन अफ का जिसे आप पो लाइक ऑन उफ कर सकते हो ज कि यह दुखो आपका अमें में करणवाट हो गया अमें में तीन डिजिट तक आता है डेसिमल के बाद सो सेम हम लोग अभी देखने वाले कि हम लोग कंपोनेंट कैसे चेक करते हैं तो सबसे पहले कभी डिजिटल माइक्रोमिटर आप लो तो सबसे पहले इसको जिरो सेट क करेंगे इसमें इसकी कितनी थिखनेस आ रही है कि अग्युक्त इसमें हम लोग देख रहे हैं कि इसमें हमको 1.36 आ रहा है 1.35 लाइक डायेटले आपको रीडिंग मिल जा रही है इसमें 1.35 आ रहा है हम लोग ने फिर से एक और कंपोनेंट लिया है नहीं करको देक बन द questa रहा पहले मने जिरो सेट किया फिर से इसको स्टर्ड गया था तो अभी इसको डुक्तशिक करने वाले इसकी थीखनेस कितनी आ रही है यह जो बोल्ट है उसकी इसकी देखो थिकनेश डिरेक्ली आ रही है 9.774 mm में है ये तो आप डिरेक्ली इससे ले सकते हो रिडिंग अभी हम लोग अगर पहले तो गाइस हम लोग ने अभी जीरो सेट कर दिया है फिर बाद में अगर हमको इंच में गनवर्ट करना है लॉंग प्रेस करना होगा अभी यह देखो गए इंच में गनवर्ट हो गई अगर हमको कोई भी रिडिंग अगर अभी हमको लेना है अगर यसे आपको ज्यादा मुव्मेंट करना है तो आप इस तरीके से मूव कर सकते हो लाइक जब रिडिंग लो तो आपको प्रॉपरली इसको हैंडल करना आना चाहिए अब यह से हम लोग एक और बोल्ट है उसको हम लोग इंचेस में मेजर कर रहे हैं यह नट को अब यहां पर देखोगे आपको क्या रही है 0.38975 इंच में आपको देखो 5 डिजिट तक आपको मिल रही है तो इसकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी होती है यह माइक्रोमेटर की तो एक और हम लोग कंपोनेंट देखते हैं उसकी रिडिंग जिरो सेट करेंगे तो आपको कि अब इसका हम लोग ओडी चेक करतें कितना आ रहा है यह यह पैंसिल अब इसको के तो इसका मम और कर दिया है इसका और है 7.024 मम है इसका ऐको एक्ली तो मैं आपको 25-50 mm का भी एक डामेशन दिखा जीता हूं उसमें कैसे आता है कि सब्सक्राइब यह 25-50 इसका लाइक की इनिशल पॉजिशन इस 25 mm रहेगा तो हम लोग देखते हैं अभी इससे इसमें कोई भी कंपोनेंट जो 50 mm के आसपास रहे वह चेक कर गे है कि सो यह कैप दिख रही है मुझे इसका हम लोग चेक करते है कि सब्सक्राइब है कि सब्सक्राइब देख रहे हैं इसका रिडिंग क्या रहा है ओटी वन पॉइंट इसका रिडिंग आ रहा है 41.83 2 mm है तो इस तरीके से सेम जैसा हम लोग नॉर्मल डिजिटल यूज़ करें से 0-25 mm सेम इसी तरीके से आप लोग यह भी यूज़ कर सकते बहुत इसको यूज़ करना अगर आपको और भी इसी तरीके क्या इंस्ट्रूमेंट के रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए रहेगी तो आप कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करिए तो अभी के लिए बाय बाय थैंक्यू थैंक्यू फर वाचिंग